मैं पहाड़ पर एक वीरान गांव में पैदा हुआ।
मेरे माता पिता दिन ब दिन आसमान की ओर पीठ करके पीली सूखी मिट्टी को जोतते थे। एक दिन मैं एक रुमाल खरीदना चाहता था जो मेरे आसपास की सभी लड़कियों के पास था। इसलिए एक दिन मैंने अपने पिता की दराज से पचास सेंट चुरा लिए। पिता को तुरंत चोरी गए पैसों के बारे में पता चल गया। किसने पैसे चुराए हैं? पापा ने मुझसे और मेरे भाई से पूछा। मैं दंग रह गया, बात करने से भी डर गया। हम दोनों में से किसी ने भी गलती का एतराफ़ नहीं किया तो बाप ने कहा, अच्छा, अगर कोई तस्लीम नहीं करना चाहता तो तुम दोनों को सज़ा मिलनी चाहिए। अचानक मेरे छोटे भाई ने पिताजी का हाथ पकड़ लिया और कहा, पिताजी, मैंने ही यह किया था। उसने मेरा दोष और सजा अपने ऊपर ले ली। आधी रात को अचानक मैं जोर से चिल्लाई। मेरे भाई ने अपने छोटे से हाथ से मेरा मुंह बंद कर दिया और कहा, बहन, अब और मत रो। वो अपने भाई के इजहार को कभी नहीं भूलेगी जब उसने उसकी हफाजत की। इस साल मेरा भाई आठ साल का था और मैं ग्यारह साल की थी। मैं अब भी अपने आप से नफरत करती हूँ कि मैंने जो कुछ किया उसे तस्लीम करने की इतनी हिम्मत नहीं है। बरस बीत गए, लेकिन वाकया अब भी ऐसा लगता है जैसे कल ही हुआ हो। जब मेरा भाई सेकेंडरी स्कूल के आखिरी साल में था तो उसे शहर के वस्ती हिस्से में एक अपर सेकेंडरी स्कूल में कबूल किया गया। इसी दौरान मुझे सूबे की एक यूनिवर्सिटी में दाखिला मिल गया। इस रात बाप सहन में बैठा सिगरेट पे सिगरेट पी रहा था। मैंने अपने वालिद को अपनी माँ से पूछते हुए सुना, हमारे दोनों बच्चों के अच्छे नताइज आए हैं। माँ ने अपने आंसू पोंछते हुए कहा, क्या फ़ायदा, हम उन दोनों की दाखिला फीस कैसे अदा करेंगे। इस वक्त मेरा भाई बाहर निकला, वो वालिद के सामने खड़ा हुआ और कहने लगा, आबू, मैं मज़ीद पढ़ाई जारी नहीं रखना चाहता, मैंने काफ़ी किताबें पढ़ ली हैं। बाप गुस्से से बोला, तुम्हारा अज़्म इतना कमज़ोर क्यों है? यहाँ तक कि अगर मुझे सड़कों पर भीख मांगनी पड़े तो मैं तुम दोनों को इस वक्त तक स्कूल भेजूंगा जब तक कि तुम दोनों अपनी तालीम मुकम्मल नहीं कर लेते। और फिर उसने कर्ज लेने के लिए गांव के हर घर पर दस्तक देना शुरू कर दी। मैंने अपने भाई के चेहरे पर नरमी से हाथ बढ़ाया और उससे कहा, एक लड़के को अपनी तालीम जारी रखनी चाहिए। अगर आप तालीम हासिल नहीं करेंगे तो वो इस बेबसी पर काबू नहीं पा सकेगा जिसका हम सामना कर रहे हैं। दूसरी तरफ मैंने यूनिवर्सिटी में अपनी तालीम को आगे न बढ़ाने का फैसला किया था। किसी को मालूम नहीं था कि अगले दिन फज्र से पहले मेरा भाई चंद बोसीदा कपड़ों के टुकड़े और चंद सूखी फलियां लेकर घर से निकल गया है। मैं जाब तलाश करूंगा और मैं आपको पैसे भेजता रहूंगा।
वालिद ने पूरे गांव से उधार लिए हुए पैसे और मेरे भाई ने तामीराती जगह पर सीमेंट ले जाने से जो कमाई, आखिरकार मैं यूनिवर्सिटी में अपनी तालीम के तीसरे साल तक पहुंचने में कामयाब हो गई। एक दिन जब मैं अपने कमरे में पढ़ रही थी, मेरी रूम मेट आई और मुझसे कहा, बाहर एक देहाती तुम्हारा इंतजार कर रहा है। मैंने उससे पूछा, कोई देहाती मुझे क्यों ढूंढेगा? वह बाहर निकली और उसने अपने भाई को दूर से देखा। उसका पूरा जिस्म मुट्ठी सीमेंट से ढका हुआ था। मैंने उससे पूछा, तुमने मेरी रूममेट को क्यों नहीं बताया कि तुम मेरे भाई हो? उसने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, मेरी शक्ल देखो, वो क्या सोचेंगे अगर उन्हें मालूम हो जाए कि मैं तुम्हारा भाई हूँ? क्या वो तुम पर नहीं हंसेंगे? मैंने बहुत गहरा महसूस किया और मेरी आंखों में आंसू भर आए। मैंने अपने भाई के जिस्म से मिट्टी और खाक उतार दी और उससे कहा, मुझे परवाह नहीं है कि लोग क्या कहेंगे, तुम मेरे भाई हो चाहे तुम्हारी शक्ल कुछ भी हो। वो खुद को मजीद रोक नहीं सकती थी। वो अपने भाई को अपनी बाजू में लपेट कर रो पड़ी। शादी के बाद मैं शहर में रहने लगी। कई बार मेरे शौहर ने मेरे माँ बाप को हमारे साथ रहने की दावत दी, लेकिन वो नहीं चाहते थे। उसने कहा, तुम बस अपने ससुराल का ख्याल रखना, मैं यहाँ माँ बाप का ख्याल रखूंगा। मेरे शौहर फैक्ट्री के डायरेक्टर बन गए। हमने अपने भाई से मेंटेनेंस डिपार्टमेंट में मैनेजर की नौकरी कबूल करने को कहा, लेकिन मेरे भाई ने ये काम करने से इनकार कर दिया। एक दिन मेरा भाई सीढ़ी के ऊपर केबल की मरम्मत कर रहा था जब उसे करंट लग गया और उसे अस्पताल भेज दिया गया। मैं और मेरे शौहर अस्पताल में उससे मिलने गए। इसकी टांग पर प्लास्टर कास्ट देखकर मैं रो पड़ी। आपने मैनेजर बनने की पेशकश क्यों ठुकरा दी? मेरे भाई ने जवाब दिया, अगर मैं अपने बहनोई के बारे में सोचूं, वो अभी डायरेक्टर बने हैं। अगर मैं तालीम के बगैर मैनेजर बन जाऊं तो कैसी अफवाहें उड़ेंगी। हमारी आंखें आंसुओं से भर आएं और फिर मैंने कहा, लेकिन तुम में तालीम की कमी सिर्फ मेरी वजह से है। उसने कहा, तुम माजी की बात क्यों करती हो? और फिर उसने मेरा हाथ थाम लिया।
तो प्यारे बच्चों, आज की कहानी से जो सबक हमने सीखा वो ये है, अपनी जिंदगी के हर एक दिन में जिससे आप प्यार करते हैं उससे मोहब्बत और उसकी देखभाल करें। आपको लगता है कि आपने जो किया वो सिर्फ एक छोटा सा अमल है, लेकिन उसके लिए उसका बहुत मतलब हो सकता है। कुछ रिश्ते ज्यादा देर तक कायम रहने के लिए बनाए जाते हैं, लेकिन फिर भी उन्हें प्यार और देखभाल के साथ निभाने की जरूरत होती है।
हेलो बच्चों, अरे कहाँ जा रहे हो? रुको तो सही, सब्सक्राइब तो करते जाओ।